अमिन के लिए पाबंद एहद लेकिन जरूरत पढ़ने पर किसी भी कारवाई के लिए तयार सद्रे जमूरिया का इत्याव हिंदुस्तानी फोज की हिम्मत और बाहदुरूई की रामनाद को विन्ने की सतायश दो रोजा दोरे पर गुजरात पहुंचे वजिराजम जामनगर में ग्रूगोईन हॉस्पिटल का मोदी ने किया इफ्तिता नापसंदीदा ख्यादत की वज़े से कौंगर्स हरकार ने तबदील की पार्टी उत्म कुमार रेड़ी की तन्खीदों का केटिया ने दिया जवाब और रियासत भर में शिवरातरी का जो शुक्रूर से एहतमाम सद्ध जमूरिया वजिराजम गवर्नर और चीफ मिनिस्टर की अवाम को मुबारक बाद आद आप मैं हूँ मौहमद रफी और अब तफसील सद्ध जमूरिया रामनाद कोई ने कहा कि हंदोस्तान हमेशा अमन के लिए पावंद एहंद है ताहम मुल्क के ताहफूस के लिए जरूरत की तो कोई भी खदम उठाने के लिए तियार है सद्ध जमूरिया ने हालिया पेशाए वाकियात के दौरान हिंदूस्तानी फोज की बहादूरी के सताश की टेमिलाडू के सोलोर एर फोस स्टेशन पर सद्ध जमूरिया ने मुक्तलिफ प्रोग्रामों में हिसा लिया खबलाजी सोलोर एरफोस इस्टेशन के पांचवें बेस रिपेर डिपो पर फिजाया के दस्तों ने सद्धिज मुरिया को गौड ओफ ओनर पीश किया इस मौकर पर कर्तब बाजी भी दिखाई गई सद्धिज मुरिया टेमिलेडू का तीन रोजा दौरा कर रहे हैं शाम छे बज़े से साथ बज़े तक वो हम वेनलख्वामी शौरत आफ़ता एशिया योगा संटर में मुनक्द होने वाले महाश्य वरातरी के प्रोग्राम में हिस्सा लेंगे 112 फिट उंचे आदी योगी के मजिस्से में पर साउंड एंड लाइट शो में शुक्त करेंगे सद्धिज मुरिया के दोरे के मौके पर 5000 पॉलीस जवानों के साथ विफाज़त इंतिजामात किये गए हैं बैकातों और मुबाइल खिद्मात हासिल करने के लिए आधर को रजा करना बनाते हुए मरकज की जानिप से जारी किए गारिया आॉड्य को सद्धिज मुरियार का मजृस्वान करनाट को इंडम अद होई हैं मुखतलिज मिचाक्णात के हैसे अधर के वरजा कराना बनाने वाले बिलको लोग सभा ने मनजूरी दी थी लेकिन राज़ सभा में इसे मन्जूरी हसिल नहीं हुई थी इस वजह से हूकुमत को Ordineuse जारी करना पड़ा मरकजिका बिनाने आधार एक्ट में तर्मीम करते हूए और्डिनेंस जारी किया था जिसे सद्ध जमूरिया ने मन्जूरी दे दी है वजिराजम ने रिद्रमोदी दो रोजा दोरे पर आज गुजरात पहुंच गए हैं जोरान वो मुक्तलिफ तरखियाती प्रोग्राम में हिसा लेंगे वजिराजम सौराश्टरा के अलाखे जामनगर पहुंचे जहां उन्होंने साथ सो पचास बिस्तों पर मुच्तमिल गुरुगोविंसिंग हॉस्पिटल और पीजी हॉस्टेल का इफ्तिता किया बादजां बांदरा जामनगर के दर्मियान हमसफर एक्सप्रेस को हरी जंडी दिखा कर रवना किया वजिराजम बादजां पीने के पाने के प्रोजेट का संगी बन्याद रखेंगे रंजीत नगर के अलागे अलावा मुक्तलिफ मुकामात पर लिफ्ट एरिगेशन स्कीमात का भी इफ्तिता करेंगे बाद में अमदबाद पहुंचकर 6 किलोमेटर तबील मेट्रो रेल रूट का इफ्तिता करेंगे इस मौकर पर वो दूसरे मरहले के कामों का भी संगी बन्याद रखेंगे वजिराजम नर्दमोदी शर्म योगी मन्थन योजना स्कीम का भी इफ्तिता करेंगे चीफ मिनिस्टर के सियार और टियारेस पार्टी पर तेलंगाना प्रदिश कॉंगरेस कमीटी के सदर उत्म कुमार रिडी के रिमार्क्स टियारेस के कारगुजार सदर के टियार ने रदेमल जाहर किया तेलंगाना बहन में मेडिया सबाद करते हुए उन्हों ने कहा कि कौंगर्स के दो अरकान आसमबली आर कांतराओ और A.S.कु ने खबायलियों और अपने हलकों की तरकी के लिए TRS में शमूलेत अफ्तियार की है और उन्होंने इस स्लसले में एलान भी जारी किया उन्होंने कहा कि सियासी खायदीन की जानेब से पांटियां तब्दिल करना कोई नई बात नहीं है उन्होंने कहा कि आज उत्रप्रदीश में बीजेपी लीडर जोतिबा फुले ने राहुल गांदी के मौजूद्गी में कौंगरस में शुमुलिय तब्तियार की इस पर कौंगरस खायदीन क्या कहेंगे उन्होंने कौंगरस खायदीन कारकान इसम्बली को खरीदने के लजामात को मुस्तरत कर दिया प्रयोजनालू मापरांत अभिरुद्धी गिरिजेनुल संक्षेमम् ती यरेस के कारगुजार सदर के टी रमराव ने कहा कि आंधर प्रदेश की राई देन staan का ड़ाटा सरका करने के कलड़ामत के सामना करने वाली आईटी ग्रीड कंपणी के किलाफ खानून के मताबख कारवाई की गई है उन्होंने कहा कि शेगागत कुनंदगा की जानिब से दर्खास किये जाने पर तेलंगाना पॉलीस ने जो कारवाई की है उसमें कोई गलत बात नहीं है उन्होंने सवाल किया कि अगर कमपणी ने कोई गलत काम नहीं किया है तो आंदरप्रदेश हुकूमत परेशान होने की क्या जरूरत है पाकिस्तान ने सरहत पर एक मरतबा फिर जंगबंदी के खिलाफ फर्जी की है आज सुभा कश्मीर के अखनोर सेक्टर में पाकिस्तानी रेंजर्स ने फारिंग की तीन बज़े से शुरू हुई इस फारिंग का हिंदुस्तानी फौज ने भी मोत और जवाब दिया उदेदारों ने बताया कि सुभा साड़े च्छे बज़े तक फारिंग का सिल्सिला जारी रहा है खते खब्जा पर पाकिस्तान की जानिब से जंगबंदी के खिलाफ फर्जी जारी है सरहती देहातों में रहने वाले अवाम को निशना बनाया जो रहा हैं जिसके बज़े स अवाम को महफूज मकामात पर मतकल कर रहे हैं बाज़ा बात कारी मराकिस खायम किये जारी हैं सरहती देहातों में बंकरों की तामीर भी तेस कर दी गई हैं पेश है मज़ीद तफसील हिंदोस्तान और पाकिस्तान के दर्मियान खते खबजा पर कशीद की जारी हैं पाकिस्तान की जानिब से बार बार जगमंदी मुहाइदे के खिलाफ फर्जी की जारी हैं हिंदोस्तान की चोकियों के अलावा सरहती देहातों को निशना बना कर फाइरिंग की जारी हैं सरहत देहतों में रहने वाले आवाम को महफोज मकामाद पर मुंतखल किया रहा हैं उड़ी सेक्टर के कमलकोट के अलावा खरीबी देहतों के आवाम को हकुमत ने महफोज मकामाद पर मुंतखल कर दिया गया हैं इन देहतों के खरीब इसकुलों और दीगर सरकारी मारतों में पाकिस्तान की किसी भी हरकत से डरने वाले नहीं हैं। इस बच्चे की बातों से अंदाजा लगा जो सकता है कि मुलके बारे में यहां के लोग क्या सोच रखते हैं। वो हर मुश्किल बरदाश करने के लिए तयार हैं लेकिन अपना गाउं छोड़ने के लिए तयार नहीं हैं। साथ मेना जो रहा हैं। मुलक भर के शिववंदिरों में भक्तों का हुजूम देखा जो रहा हैं। सद्धिज मुर्या रामनात कुविन और वजिराजन नरिद मोदी ने अवाम को महाश्वरातरी के मौके पर मुबारक बात देते हुए उमेज जाहर की के अवाम की जिन्दगी में अम्न और खुशाली आएगी। गवरनर येसलनर सीमन और चीफ मिनिस्टर के चंद शेकर राउने भी रियास्त के अवाम को महाश्वरातरी के मौके पर मुबारक बात देते हुए। आखिर में खबरों को खुलासा एक बार फिर अमन के लिए पाबंद एहद लेकिन जरूरत पढ़ने पर किसी भी कारवाई के लिए तयार सदर जमूरिया का इत्याव हिंदुस्तानी फोज की हिम्मत और बाहदरूई की रामनाद को विनने की सताइश। दो रोजा दोरे पर गुजरात पहुंचे वजिर आजम जामनगर में ग्रुगोईन हॉस्पिटल का मोदी ने किया इफ्तिता। नापसंदीदा ख्यादत की वज़े से कौंगर्स हरकार ने तबदील की पार्टी उत्तम कुमार रेड़ी की तन्खीदों का केटिया ने दिया जवाब और रियासत भर में शिवरातरी का जो शुक्रों से एहतमाम सद्ध जमूरिया, वजिर आजम, गवरनर और चीफ मिनिस्टर की अबाम को मुबारक बाद